करीब 18 साल पहले का एक जघन्य अपराध जो आज भी पूरी दुनिया में सुर्खियों में है, उसके दोषियों को इलाहाबाद हाई कोर्ट ने बरी कर दिया है। उनका नाम है सुरेंद्र कोहली और उसका मालिक मोनिंदर सिंह पंढेर। ये बात अक्टूबर 2005 की है, जब मैंने एनडीटीवी ज्वाइन किया था। उसके करीब एक साल बाद यानी अक्टूबर 2006 में या उसके पहले नोएडा के सेक्टर 31 से ऐसी खबरें लगातार आ रही थीं कि वहां से कुछ गरीब परिवारों के बच्चे लगातार गायब हो रहे हैं और पुलिस उन बच्चों को ढूंढ नहीं पा रही है। इसके बाद एक केस आया, एक लड़की पायल नाम की थी जो नोएडा के सेक्टर 31 की रहने वाली थी। वो लड़की भी गायब हो गई। उस लड़की की तलाश करते करते पुलिस को उस लड़की के मोबाइल के बारे में जानकारी मिली कि पायल का मोबाइल एक रिक्शे वाले के पास है। पुलिस ने उस रिक्शे वाले को पकड़ा। उसने बताया कि उसे मोबाइल नोएडा के सेक्टर 31 में रहने वाले जो डी फाइव कोठी है वहाँ पर, उसमें एक शख्स ने दिया है। पुलिस रिक्शे वाले को लेकर वहाँ पहुँची, सुरेंद्र कोहली पकड़ा गया, उससे पूछताछ हुई और फिर निठारी कांड का खुलासा हुआ। उसके बाद तमाम जो आसपास स्लम एरिया में रहने वाले गरीब परिवारों के लोग थे, उनका एलिगेशन ये था कि उनके बच्चे गायब हैं और हो सकता है कि उनके बच्चे भी सुरेंद्र कोहली ने ही उनकी हत्या की हो। इसके बाद पुलिस ने जांच शुरू की, जो कोठी थी उसकी नाकेबंदी शुरू हुई। मुझे एक सोर्स से फ़ोन आया, हम भी मौके पर पहुंचे तो वहां पर जो डी फाइव कोठी थी वहां पर आसपास रहने वाले लोग इतने गुस्से में थे कि उन्होंने नोएडा पुलिस पर पथराव कर दिया। कई बार पथराव हुआ। पुलिस को लेकर, पुलिस का जो रवैया था उसको लेकर लोगों में बहुत गुस्सा था। पुलिस ने कोठी और उसके आसपास खुदाई की, खुदाई जो बगल में नाला था वहाँ भी खुदाई हुई और इसके बाद फिर एक के बाद एक शवों के अवशेष मिलने लगे। इसके बाद ये मामला लगातार सुर्खियों में होता गया। उस समय उत्तर प्रदेश में मुलायम सिंह यानी समाजवादी समाजवादी पार्टी की सरकार थी। सरकार की कार्रवाई को लेकर सवाल खड़े होने लगे और लोग जो है लगातार विरोध प्रदर्शन कर रहे थे, क्योंकि जिन्होंने अपने बच्चे खोए थे उनको ये तक पता नहीं था कि उनका बच्चा इसी कोठी में है, उसे मारा गया है या वो कहाँ चला गया है। लेकिन एक के बाद एक बच्चों के शवों के अवशेष मिल रहे थे। कुछ शवों के अवशेष डी फाइव कोठी के बाथरूम में मिले, जिसमें कुछ कटे हुए मांस के लोथड़े मिले, कुछ हड्डियां मिली।
पुलिस के मुताबिक जो पुलिस उसमें जांच कर रही थी, कोहली, सुरेंद्र कोली ने माना कि उसने बच्चों की हत्याएं की हैं, उनके साथ में दुष्कर्म किया है और फिर उनको कोठी या कोठी के आसपास दफना दिया है। उसने एक और खुलासा किया कि उसने कुछ बच्चों के मांस के लोथड़े भी खाए हैं। इसके बाद इसकी जांच के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने एक कमेटी बनाई। उस कमेटी ने अपनी जांच में पाया कि बच्चों को खोजने में जो नोएडा पुलिस है उसने बहुत लापरवाही की है। अगर वो ठीक से जांच करती तो ये मामला पहले ही पकड़ में आ गया होता। तो उस कमेटी की सिफारिश पर नोएडा पुलिस के तीन सीनियर, सीनियर अफसर और कई पुलिस वाले सस्पेंड कर दिए गए। कई राजनीतिक लोग डी फाइव कोठी जो थे वहाँ पर पहुँचने लगे, सोनिया गांधी वहाँ पर गईं, कई नेता पहुँचे और लगातार ये विरोध प्रदर्शन था वो जारी रहा। इसके बाद नोएडा पुलिस ने सुरेंद्र कोली जो नौकर था और उसके मालिक मोनिंदर सिंह पंढेर को अपनी कस्टडी में ले लिया, उन्हें गिरफ्तार कर लिया और उनसे लगातार पूछताछ होने लगी। लेकिन चूंकि जो विक्टिम फैमिलीज थीं वो ये मांग कर रही थीं कि मामले की जांच सीबीआई करे, क्योंकि नोएडा पुलिस ने पहले ही बहुत लापरवाही की है और उन्हें नहीं लगता कि नोएडा पुलिस उन्हें इंसाफ दिलवा पाएगी। इसके बाद सीबीआई की एक विशेष टीम बनी और फिर सीबीआई ने इस मामले की जांच को शुरू किया। जो नोएडा पुलिस की एफआईआर थी उसको टेक ओवर किया और इसकी जांच शुरू की। सीबीआई के बहुत सारे अफसर कई गाड़ियों को लेकर नोएडा के सेक्टर इकतीस की डी फाइव कोठी पहुंचे। उनके साथ में फॉरेंसिक एक्सपर्ट थे। पूरी कोठी की मैपिंग हुई, फॉरेंसिक जांच हुई, पूरी कोठी को खोदा गया। पूरी कोठी में जो फर्श था, घरों का जो आ, नीचे का फर्श था वो खोदा गया, दीवारों को तोड़ा गया, बाथरूम तोड़ा गया और जो पीछे नाला था उसकी खुदाई हुई। बहुत सारे कंकाल सीबीआई ने बरामद किए, नोएडा पुलिस ने बरामद किए। हालांकि इकतीस बच्चों की हत्या का आरोप सुरेंद्र कोली और उसके मालिक मोनिंदर सिंह पंढेर पर लगा, लेकिन जांच में फिर साफ हुआ कि उन्नीस बच्चों की हत्या हुई है, जिसमें करीब दस लड़कियां थीं। सुरेंद्र कोली ने पूछताछ में कहा कि वो बच्चों को चॉकलेट देने के बहाने या पैसे देने के बहाने लालच देकर उन बच्चों को अपनी कोठी में बुलाता था, हत्या के बाद उनके साथ दुष्कर्म करता था और फिर उनके शवों को कोठी के अंदर या आसपास कहीं पे दफना देता था। अधिकतर जो कंकाल मिले हैं वो कोठी के पीछे नाले में मिले हैं। तो ये जांच चली, सीबीआई ने दोनों आरोपियों को फॉर्मली अरेस्ट किया। सुरेंद्र कोली का नार्को टेस्ट कराया।
पंढेर का भी टेस्ट कराया, इसके बाद ब्रेन मैपिंग टेस्ट हुआ। इस तरह के तमाम जो साइंटिफिक टेस्ट थे वो पूरे किए गए। दोनों की मोबाइल की लोकेशन को चेक किया गया, मोबाइल की लोकेशन की प्रोफाइलिंग हुई, कॉल डिटेल्स की जानकारी ली गई, जो मैसेज हैं उनकी जानकारी ली गई और सीबीआई ने अपनी जांच के बाद ये कहा कि सुरेंद्र कोली एक साइकोपैथ है, यानी कि एक मनोरोगी है। जांच के दौरान सीबीआई ने यह भी कहा कि सुरेंद्र कोली ने पूछताछ में ये माना है कि उसने बच्चों की हत्या के बाद उनके मांस के लोथड़ों को खाया भी है, ऐसा भी पूछताछ में सामने आया। इसके बाद सीबीआई ने तमाम जो गवाह थे उनसे पूछताछ की, जो पुलिस अफसर इसकी जांच में रहे थे नोएडा के, उनसे भी उनके बयान दर्ज किए गए, विक्टिम परिवारों के बयान दर्ज किए गए और फिर ये जांच का लंबा सिलसिला चलता रहा। सीबीआई ने इसको लेकर 16 केस दर्ज किए थे, जिसमें 6 केस जो थे वो मोनिंदर सिंह पंढेर के खिलाफ थे और करीब 16 जो केस थे वो सुरेंद्र कोली के खिलाफ थे। फिर ये मामला पहुंचा गाजियाबाद की विशेष सीबीआई कोर्ट में, जहां पर डे टू डे हियरिंग इस मामले की होती थी। एक फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाया गया और वहां पर लगातार इस मामले की सुनवाई शुरू हुई। मैं भी सुनवाई के दौरान कई बार गया। एक बार तो ऐसा हुआ कि लोग और जो वहाँ वकील थे वो इतने गुस्से में थे कि उन्होंने दोनों आरोपियों की जमकर कोर्ट में पेशी के दौरान पिटाई भी कर दी। इसके बाद पुलिस किसी तरह से उनको निकालकर वहाँ से ले गई, क्योंकि अपराध इतना जघन्य, इतना भयानक और इतना दर्दनाक था कि पूरा समाज हिला हुआ था। आखिर कैसे कोई इतनी बड़ी संख्या में बच्चों की हत्या कर सकता है, उनके साथ दुष्कर्म कर सकता है और उनके शवों को वहीं घर के आसपास दफना सकता है। तो इसको लेकर समाज में गुस्सा था, आज भी गुस्सा है और इसी के चलते दोनों आरोपियों को कोर्ट में ही वकीलों ने और लोगों ने मिलकर जमकर पीटा। इसमें सुरेंद्र कोली लहूलुहान हो गया था, पुलिस उसको वहां से निकालकर ले गई। फिर इस मामले की लंबी सुनवाई चली और 2017 तक इस मामले की सुनवाई गाजियाबाद कोर्ट में चली। कोर्ट ने 12 से 13 मामलों में सुरेंद्र कोली को उम्र कैद दोषी मानते हुए पहले उम्र कैद और बाद में फांसी की सज़ा सुना दी। वहीं जो पंढेर है उसको दो मामलों में फांसी की सज़ा सुनाई गई। इसके बाद जो सज़ा हुई इसके खिलाफ दोनों ही इलाहाबाद हाईकोर्ट चले गए। अब हाईकोर्ट ने दोनों को उन सभी मामलों से बरी कर दिया है।
लेकिन ये फैसला बहुत ही हैरान करने वाला है, खास तौर से उन परिवारों के लिए जो पीड़ित परिवार हैं, पिछले 18 सालों से इंसाफ की मांग कर रहे हैं, इंसाफ के लिए संघर्ष कर रहे हैं, रोज़ाना कोर्ट जा रहे हैं। तो आखिर सीबीआई की जांच में खामियां कहाँ रहीं, क्या ऐसे आधार रहे जिनके बेसिस पर कोर्ट ने दोषियों को बरी कर दिया, जिनको गाज़ियाबाद की सेशन कोर्ट ने उम्र कैद की सज़ा सुनाई थी। अब निश्चित तौर पर सीबीआई इस मामले में लीगल ओपिनियन लेगी और हो सकता है कि अगले कुछ दिनों में वो इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाए। लेकिन जो विक्टिम परिवार हैं, ख़ास तौर से वो गरीब परिवार जो नोएडा के सेक्टर 31 में रहते हैं, स्लम एरिया में, उस कोठी के आसपास, और जब भी वो उस कोठी के आसपास से निकलते थे तो उनको वो पुराना जो मंजर था वो याद आता था। तो ये फैसला उनके लिए हिला देने वाला है, चौंकाने वाला है, और केवल उनके लिए नहीं बल्कि समाज के हर तबके के लिए जिसने इस जघन्य अपराध के बारे में सुना और जाना है। मुझे भी हैरानी है, मैंने ये केस कवर किया था। एक पत्रकार के तौर पर उस वक्त बहुत गुस्सा था मन में कि आखिर बच्चों की हत्या करना, उसको इस तरह से मारना, फिर उनको दफनाना, उनके साथ दुष्कर्म करना, तो बड़ा अपने आप में यूनिक क्राइम था और शायद दुनिया में कहीं भी ऐसा क्राइम हुआ हो। लेकिन अब चूंकि इलाहाबाद हाईकोर्ट का फैसला आ गया है और दोनों जो आरोपी हैं, जो दोषी थे, वो बरी हो गए हैं। अब सीबीआई इस पूरे मामले को लेकर उसका रुख क्या होता है, क्या वो सुप्रीम कोर्ट जाएगी और क्या सुप्रीम कोर्ट में जाकर ये कहेगी कि इस मामले की सुनवाई जल्दी करें, क्योंकि इसमें बहुत सारे परिवार जो हैं वो अफेक्टेड हैं, ये देखना होगा। नोएडा से कैमरामैन मोहम्मद मुरसलीन के साथ मैं Mukesh Singh Sengar, NDTV India.